प्रिय दोस्तों, प्रभु यीशु के नाम में नमस्कार। शास्त्री जॉन्सन सी फिलिप के बाइबिल प्रवचन माला में मैं आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। शास्त्री जी बाइबिल के हर पहलू पर बहुत ही सरल एवं सहज भाषा में प्रवचन के लिए जगत प्रसिद्ध हैं। उनका कोई भी प्रवचन आपसे छूट न जाए, उसके लिए इस पाठ्यमाला को SCRIBE कर लें। SCRIBE करना बहुत ही आसान है। इस video के नीचे एक SCRIBE बटन दिखता है, पहले उसे क्लिक कर दें। उसके बाद उसके पास जो घंटी का निशान दिखता है उसे क्लिक कर दें। बस हो गया काम। अब जैसे ही हम कोई नया video पोस्ट करेंगे तो आपको अपने आप सूचना मिल जाएगी।
आज जितने भाई बहन प्रभु का वचन सुन रहे हैं उन सबको भी मेरा नमस्कार। मैं पिछले काफी हफ्तों से संपुष्ट परिवार के बारे में प्रभु के वचन से संदेश दे रहा हूँ। आज भाई जब बॉबी प्रार्थना कर रहे थे तब उन्होंने कहा कि नए विचार प्रस्तुत कर रहा हूँ। दर, दरअसल उनके कहने का मतलब यह है कि प्रभु के वचन की जो शाश्वत सच्चाइयाँ हैं उनको एक नए तरीके से प्रस्तुत कर रहा हूँ, और ये एक बिल्कुल सही बात है। अफसोस ये है कि हमारे व्यावहारिक जीवन से प्रभु का वचन बहुत कुछ बोलता है, लेकिन अक्सर इन विषयों को हैंडल नहीं किया जाता, इन विषयों को प्रस्तुत नहीं किया जाता, और उसका परिणाम यह होता है कि लोगों को जो चेतावनी मिलनी चाहिए, जो जानकारी मिलनी चाहिए, चेतावनी मिलनी चाहिए, और बहुत सारी चीजें हैं वो मिलने से रह जाती हैं। तो प्रभु के वचन की शाश्वत सच्चाइयों को इस तरह से एक नए तरीके से प्रस्तुत करने के लिए प्रभु ने मुझे जो मौका दिया है उसके लिए मैं प्रभु का आभारी हूँ। दो तीन बातें फिर से याद दिला दूँ आरंभ में ही। पहली बात, मुझे उम्मीद है कि आप लोग पवित्र बाइबल, डायरी और पेन लेकर बैठे होंगे। दूसरी बात, कई भाई बहन लोगों ने काफी उत्साह के साथ पिछले दिनों व्हाट्सएप के द्वारा अपने प्रश्न टेक्स्ट और ऑडियो के द्वारा मुझे भेजे, और बस एक को छोड़ के बाकी सबका जवाब मैं ऑलरेडी दे चुका हूँ।
बाकी जो है वो भी प्रभु ने मदद की तो कल शाम तक मैं जवाब दे दूँगा। आपके मन में जो प्रश्न है, जो शंकाएँ हैं, वो मेरे व्हाट्सएप पर भेजिए। फ़ोन मत कीजिए, व्हाट्सएप पर भेजिए। और मैं व्हाट्सएप नंबर हर बार बताता हूँ, अभी भी बताए देता हूँ। नंबर है triple nine five one nine eight six nine zero, triple nine five one nine eight six nine zero. आपके प्रश्नों का स्वागत है। फिर से मैं याद दिला दूँ, आ, मेरी व्यस्त दिनचर्या में पता नहीं कब आप फोन कर रहे होंगे, शायद जब मैं किसी से बात कर रहा हूँ, इसलिए फोन करने के बदले सिर्फ व्हाट्सएप टेक्स्ट संदेश या ऑडियो संदेश भेजें। मैं उनका टेक्स्ट और ऑडियो की मदद से जो भी जो आपको मदद चाहिए वो मैं करूँगा। पिछले कई हफ्ते हमने बच्चों के ऊपर फोकस किया, जिसके पीछे एक कारण है। आग किस तरह से बुझाई जाती है ये आपको मालूम है क्या? मुझे आज भी याद है जब मैं आठवीं में पढ़ता था, आठवीं में या आठवीं में पढ़ता था, तब हमारे घर के सामने काफी जलाऊ लकड़ी पड़ी हुई थी जो जिसमें अचानक आग लग गई। पाइप वहीं पास में पड़ा हुआ था और उस समय पानी आ रहा था, पानी का अच्छा प्रेशर भी आ रहा था, तो एकदम से दौड़ के पाइप उठा के आग की जो सबसे ऊँची लौ थी, मैंने उस लौ के ऊपर पानी डालना शुरू किया। मेरे हिसाब से सबसे ऊँची जो लौ है उसका आप बुझा दें तो उसके बाद अगला बुझा सकेंगे, उसके बाद अगला जो उसके नीचे है वो बुझा सकें। ये सोचकर मैंने सबसे ऊपर पानी डालना शुरू किया। अचानक मेरे अंकल जो उस समय आ, मेडिकल कॉलेज में थे वो आ गए और उन्होंने मुझे बताया कि देखो तुम एक बेसिकली एक गलती कर रहे हो, और वो गलती ये है कि आग का जो सोर्स है, जो स्रोत है, उसको अटैक करने के बदले, उसको खत्म करने के बदले तुम जलती हुई आग के ऊपर के हिस्से को अटैक कर रहे हो। पानी डालो या ना ना डालो, वो जो है वो दस सेकंड में खत्म हो जाएगा, लेकिन नीचे जो ईंधन है, जिस ईंधन में आग लग रहा है, वो ईंधन ऊपर की जो आग है उसको तुम बुझा लो, लेकिन ईंधन तो कंटिन्यूली आग को फ़ीड किए जा रहा है। और इस कारण असल में तुमको जिस जगह आग लगी है वहाँ पर पानी डालना चाहिए। इस मामले में पहली बार मेरे ज्ञान चक्षु खुले कि उधर ऊपर डालोगे वो आग तो वैसे ही जल के खत्म हो जाती है, ईंधन जो है वो आग को जलाए जा रहा है। इसलिए पानी डालना है तो ईंधन पर डालना है। आग का जो सोर्स है वहाँ पर पानी डालना है। हम विश्वासी लोग आत्मिक जीवन में कई बार जो सोर्स है, जो सोता है, जो उत, उसका उद्भव है, वहाँ पर जाने के बदले हम ऐसी जगह इलाज करने की कोशिश करते हैं जिससे कोई फ़ायदा नहीं होता है। हिंदी में कहावत है ना कि सांप निकल गया, आप रस जो है बस उसका जो सांप जो है रेंग के निकल गया और वहाँ पर जो रेंगा हुआ जो जो मार्क पड़ा हुआ है उसको पीट रहे हैं, सांप का क्या जाता है। एग्जैक्टली इसी तरह से चाहे मेरा जीवन हो, आपका जीवन हो, मेरे बच्चों का जीवन हो, आपके बच्चों का जीवन हो, हमें हमेशा उसका जो मूल सोता है, उद्भव है, वहाँ पर जाना होगा। एक व्यक्ति के आत्मिक जीवन का उद्भव तब होता है जब वो पैदा होता है। बल्कि इसके पहले भी मैं बता चुका हूँ कि माँ के गर्भ में जो शिशु है वो माँ बाप के नजरिए को, माँ बाप की बातचीत को, भले ही वो भाषा ना समझता हो, माँ बाप की बातचीत को सुनता है। माएँ नियमित रूप से बच्चों के लिए, अपने उदरस्थ शिशु के लिए गाना गाती हैं तो बच्चा उसको सुनता है, और जब वो बड़ा होता है, उस गाने को अचानक सुनता है तो उसे एकदम से याद आ जाता है। ये सब मनुष्य मनःशास्त्र में देखी गई, जानी गई ज्ञात बातें हैं। तो इस कारण वो जो सोता है वहाँ जाकर हमको इलाज करना है। इसलिए मैंने बच्चों के ऊपर इतना फोकस किया था। विषय खत्म नहीं हुआ है। एक थोड़े से बदलाव के लिए आज मैं यहाँ इस सभा में जितने पिता हैं और जितने पुरुष हैं उनको संबोधित करना चाहता हूँ और उसके लिए आपके सामने रखना चाहता हूँ पहला तीमुथियुस दूसरा अध्याय आठवां पद। पहला तीमुथियुस दूसरा अध्याय आठवां पद। यहाँ लिखा हुआ है, मैं चाहता हूँ कि हर जगह पुरुष बिना क्रोध और बिना विवाद के पवित्र हाथों को उठाकर प्रार्थना किया करें। मैंने आपने ये पद सौ बार पढ़ा होगा। मेरा सवाल यह है, इस पद के महत्व को हमने कभी समझने की कोशिश की है क्या? क्यों यहाँ पर कहा गया है कि बिना क्रोध और विवाद के प्रार्थना करें? पवित्र हाथों को उठाने की बात अभी थोड़ा सा हटकर रखते हैं, हटाकर रखते हैं। बिना क्रोध और विवाद के प्रभु के वचन, प्रभु का वचन सीधे सीधे ऐसा क्यों नहीं कह देता कि अपने पवित्र हाथों को उठा, उठाकर प्रार्थना किया करो? इसके पीछे कारण है। संसार की जो सैकड़ों संस्कृतियाँ हैं, उनमें पूर्वी देशों की जो संस्कृतियाँ हैं, मध्य पूर्व से लेकर पूर्व की ओर जो कल्चर्स हैं, हिंदुस्तान, बांग्लादेश और बर्मा तक लगभग, इन कल्चर्स या संस्कृतियों की एक विशेषता है कि पुरुषों को बचपन से ही अनावश्यक क्रोध करना, वाद विवाद करना सिखाया जाता है। आप कहेंगे कि ऐसा है क्या? बिल्कुल ऐसा है। एक्चुअली दुनिया भर के जो कल्चर्स हैं, जो संस्कृतियाँ हैं, इनका अध्ययन एंथ्रोपोलॉजी में, नर वंश शास्त्र में किया जाता है। और एंथ्रोपोलॉजी ये बात तो स्पष्टतया बताती है कि मध्य पूर्व से लेकर पूर्वी और जो देश हैं।
जैसे अफगानिस्तान है, पाकिस्तान है, हिंदुस्तान है, बांग्लादेश है, इन सब देशों में पैदाइश से ही पुरुषों को विशेष प्रकार की ट्रेनिंग दी जाती है, विशेष प्रकार से बोलने के लिए ट्रेन किया जाता है। इसका एक छोटा सा उदाहरण लिया जाए, यदि एक बच्चा, एक लड़का बचपन से ही गुड्डे गुड़ियों के साथ खेलना चाहता हो तो कई माँ बाप उसको टोक देते हैं और उससे कहते हैं कि बेटा गुड्डे गुड़िया का खेल ये तो लड़कियों के लिए है, तुम तो बंदूक और ट्रक और ट्रैक्टर वगैरह के खिलौनों को लेकर खेलो। ये एक बहुत आम बात है, भारतीय परिवारों में तो ये बहुत आम बात है। इवन बच्चों को, लड़कों को यदि ट्रक दिलाया जाता है तो लड़कियों को गुड़िया दिलाई जाती है। इन सब के पीछे कारण क्या है कि हम सबके जो कल्चर हैं, हमारी जो संस्कृति है, वो हमको एक विशेष तरह से व्यवहार करने को प्रेरित करती है। तो मध्य पूर्व से लेकर पूर्व की ओर जो संस्कृतियाँ हैं, यहाँ पर बचपन से जो ट्रेनिंग पुरुषों को दिया जाता है, वो हर बात में क्रोध करने और हर बात में विवाद करने की आदत है। इसका सर्वोत्तम उदाहरण है चंबल, जहाँ से भाई बिसेक, शास्त्री जगवीर, भाई रणजीत और भी कई भाई लोग जो हैं, इन तीनों का नाम इसलिए लिया कि ये तीनों आज हमारे सामने स्क्रीन पर आए। ये लोग एक ऐसे इलाके में हैं जहाँ बचपन से लड़कों को ट्रेनिंग दी जाती है। कोई भी किसी से भी थोड़ा सा वाद विवाद हो गया, गोली मार दूँगा, गोली मार दूँगा, काट के फेंक दूँगा। ये दो वाक्य बचपन से बच्चों को सिखाए जाते हैं। और चंबल इलाके में जब भी मैं प्रचार कार्य के लिए जाता हूँ तो ये वाक्य अक्सर सुनता हूँ, लोग एक दूसरे से बात करते हैं, गोली मार दूँगा। दस साल का बच्चा जिसको ये नहीं मालूम कि गोली क्या है, मारना क्या है, मृत्यु क्या है और मृत्यु कितनी दर्दनाक होती है और उसके बाद किसी को मार डालो तो उसका परिणाम क्या होगा, ये नहीं जानता, लेकिन उसको ये मालूम है कि ये कैसे बोलना है कि गोली मार दूँगा।
कमोबेश लगभग सभी खासकर उत्तर भारतीय कल्चर्स जो हैं, उसमें बचपन से ये एग्रेसिवनेस की ट्रेनिंग दी जाती है। दक्षिण में कुछ कम है, लेकिन मनुष्य चाहे उत्तर में हो या दक्षिण में हो, मनुष्य पापी है और इस कारण मनुष्य के जब जो स्वभाव है उसमें ये होता है, किसी जगह, किसी कल्चर में ज़्यादा होता है, किसी कल्चर में कम होता है। प्रभु का वचन याद दिलाता है। क्रोध के बारे में तो प्रभु का वचन बहुत कई जगह बोलता है और प्रभु का वचन जो है स्पष्टतया बोलता है कि क्रोध का हमारे जीवन में एक स्थान है। जब हम बुराई को देखते हैं, पाप को देखते हैं, तब हमारे जीवन में क्रोध आना चाहिए। लेकिन प्रभु का वचन ये भी याद दिलाता है कि क्रोध की अपनी सीमाएँ होती हैं। किस बात पर क्रोध करना है, ये प्रभु का वचन स्पष्टतया बताता है। किस बात पर क्रोध नहीं करना है, ये प्रभु का वचन स्पष्टतया बताता है। बात बात में मार, गोली मार दूँगा या काट के फेंक दूँगा, इस तरह की भाषा का प्रयोग करने के यदि हम आदि हो गए हैं तो यह हमारे पारिवारिक जीवन को बर्बाद कर देगा। मेरे एक बहुत ही प्रिय भाई हैं, जो जब भी बच्चे से गर्म होते थे, बच्चा सिर्फ़ दस साल का है, उससे एक छोटी सी गलती हो गई तो बुलाकर बेटा ऐसा नहीं ऐसा करना है, उसके बदले आज भी तूने ऐसा किया क्या, काट के फेंक दूँगा मैं। मैं एक सौ बार सुन चुका हूँ उनके मुँह से अपने बेटे से ये बोलते हुए। बच्चा जो बचपन से वो सुनता आया है, जब बड़ा हो जाएगा और जब उसको ये बात अच्छी तरह से समझ में आ जाएगी कि काट के फेंकने का क्या मतलब है, तो उस पिता के प्रति क्या स्नेह उसके मन में होगा, क्या इज्जत उसके मन में होगी, पिता के साथ उसका क्या लगाव होगा या अटैचमेंट होगा। तो हम अपने दैनंदिन के जीवन में जिस तरह का व्यवहार करते हैं, उसका असर हमारे जीवन के हर पहलू पर होता है, हर पहलू पर। ये बात मैं याद दिलाना चाहता हूं, जिसमें से सिर्फ एक पहलू अभी मैंने बताया आपको कि ये आपके पारिवारिक जीवन में आपके बच्चे को पूरी तरह से बुझा देता है, उसके मन की खुशी को बुझा देता है, उसके मन के उत्साह को बुझा देता है, जीवन के प्रति उसका जो स्नेह है उसको बुझा देता है।
मैं इसको बहुत अच्छी तरह से जानता हूँ कि क्रोध क्या होता है। मैं एक ऐसे परिवार में मेरी पैदाइश है जहाँ पुरुष अति कोपी होते हैं, सिर्फ कोप करने वाले नहीं, अति कोप करने वाले। बात किस कोई कोई गलत कर रहा है उनके बच्चों से तो बात करने से पहले वार कर देते हैं, पहले काट के दो टुकड़ा कर देते हैं, उसके बाद फिर बताते हैं कि तुमसे गलती क्या हुई है। आप पूछेंगे कि शास्त्री अंकल आप भी इसी तरह के हैं क्या? नहीं, नहीं। जब मैं आठवीं क्लास में पढ़ता था तब प्रभु ने मेरे जीवन में काम करना आरंभ किया और जब मैं बीएससी फर्स्ट ईयर में आया तब मैंने अपने आप को प्रभु के प्रति समर्पित कर दिया। इन दो स्टेज, ये जो मेरे जीवन में ये जो बदलाव आए, उसके कारण मेरे परिवार में, मैं कम से कम अपने परदादा से जानता हूँ, मेरे परिवार में पुरुषों के अंदर जो अति भयानक कोप की भावना है वो मेरे जीवन से हट गई है। लेकिन मैं अच्छी तरह से जानता हूँ कि अति भयानक कोप क्या होता है और इस तरह का अति भयानक क्रोध किस तरह से दूसरों को बुझा देता है। मेरे फादर इसी तरह के थे, मैं हैं, फादर अभी मेरे साथ हैं, नाइन्टी थ्री साल के हैं। मेरे दादाजी तो आवाज ऊँची किए बिना ही इस तरह से क्रोध करते थे। उनके बारे में कहा जाता था कि कोई व्यक्ति चाकू लेकर हलवा काटे तो एक काट में हलवा दो टुकड़ों में बंटता है, लेकिन दादाजी जब एक काटते थे तो चार टुकड़ों में बट जाता था। इतना भयंकर क्रोध करते थे। और बाकायदा 1990 में जब मेरे दादाजी की मृत्यु हुई तब उनका जो फ्यूनरल हुआ था उसमें मेरे फादर ने, सब जब समाप्त हो गया, मेरे फादर ने खड़े होकर सबसे कहा था कि यदि मेरे पिता ने अपने कठोर वचनों से आप में से किसी को भी घायल किया हो तो आज मैं सरेआम अपने पिता के स्थान पर खड़े होकर, क्योंकि पिता गुजर गए, अब परिवार में सबसे बड़ा मैं हूं, उस स्थान पर खड़े होकर मैं आप सबसे माफी माँगता हूँ।
मेरे दादाजी भी इसी तरह के थे, जो जिनको क्रोध बहुत जल्दी आता था। तो पुरुष जब अनावश्यक रूप से क्रोध करता है तब क्या होता है, ये मैंने अच्छी तरह से देखा है। दादाजी, परदादा का देखा है, दादा का देखा है, फादर का देखा है, और एग्जैक्टली वही स्वभाव लेकर मैं पैदा हुआ था। जीन्स को कोई बदल नहीं सकता है। लेकिन आठवीं में पहली बार प्रभु ने मेरे जीवन में काम करना शुरू किया। उसके बाद जब मैं बीएससी फर्स्ट ईयर में था तब फिर से कार्य करना शुरू किया, और मेरे अंदर जो पहला बदलाव आया वो ये है कि अतिकोप की भावना मेरे मन में से पूरी तरह से हट गई। बल्कि लोग पूछते थे कि तुमको क्या हुआ, पहले तो तुम सोचे समझे बिना ही जो है क्रोध करते थे, अब क्या हुआ? यह हुआ कि क्रोध जहाँ जरूरी है वहाँ तो ओके सही है, लेकिन जो पुरुष हर चीज में क्रोध करने की आदत जिस पुरुष में है, वो अपने सामने जो लोग हैं उनके जीवन को बर्बाद कर रहा है। जब प्रभु का वचन कहता है कि पुरुष प्रार्थना करें, उसके पहले प्रभु का वचन याद दिलाता है, तुम प्रभु के सामने खड़े होकर जब प्रार्थना करो तो उसके पहले जरा अपने आप को देख लो कि तुमने अपने आप को उसके लिए योग्य बना लिया है क्या, उसके अपने आप को बना लिया है क्या। उस संदर्भ में प्रभु का वचन कहता है कि दो बातों को जाँच कर देखो। नंबर वन, तुम अनावश्यक रूप से क्रोध करते हो क्या? आज जितने भाई, भाई लोग प्रभु का वचन सुन रहे हैं, आ, बहनें पूछेंगे कि कुछ बहनें भी क्रोध करती हैं, करती हैं, लेकिन आ, हमारे जो मिडिल ईस्ट और ईस्ट का जो, जो संस्कृतियाँ हैं इसमें पुरुष ज्यादा क्रोध करते हैं, इसलिए प्रभु का वचन डायरेक्टली यहाँ पर पुरुषों से बोलता है, क्रोध मत करना। जहाँ जरूरी है वहाँ तो करना जरूरी है, अनावश्यक क्रोध नहीं करना है। यदि आप करेंगे तो क्या-क्या होगा वो हम बाद में देखेंगे। दूसरी बात जो हमको नहीं करना है वो है अनावश्यक विवाद। ये भी पूर्वी देशों के लोगों की एक आदत है, कोई भी विषय ले लिया उस पे विवाद। सब्जी लेने जा रहे हैं सब्जी वाले से विवाद, किराना लेने जा रहे किराने वाले से विवाद, ऑटो पर यात्रा कर रहे हैं ऑटो वाले से विवाद। मैं ये नहीं कह रहा कि वे लोग गलत करते हैं तो आप उस गलत बात को स्वीकार कर लें, नहीं, लेकिन हर बात पर विवाद करना परमेश्वर के बच्चे के लिए उचित नहीं है। मैं कई बार देख चुका हूं, विश्वासियों के साथ कई बार ट्रैवलिंग वगैरह करता हूं। एक ने जाके मान लिया आम खरीदा, आम खरीदने के बाद के आम जब वो खरीद रहा था तब उसने देख लिया कि तौलते समय दुकानदार ने खराब आम भी साथ में रख दिया है। तौल के आम जो है वो लेने जा रहा था तो उस भाई ने अलट पलट के देखा, क्यों रे ये क्या है, तूने रखा था, मैंने देखा था। उसके बाद फिर उसको उसके बाप को गाली, उसकी माँ को गाली। हाँ, विश्वासी लोग बोलते हैं, आप पूछेंगे कि शास्त्री अंकल विश्वासी ऐसा करते हैं? करते हैं, कुछ कम करते हैं, कुछ अधिक करते हैं, लेकिन अनावश्यक वाद विवाद। कल को जब आप प्रभु यीशु का शुभ संदेश सुनाने के लिए उसी शहर में निकलेंगे, उस समय ये आदमी भी भीड़ में होगा, इसको याद रखें। कल आपने उसको बाप की गाली दी है, माँ की गाली दी है, आज वो आपसे प्रभु का वचन कैसे सुनेगा? इस बात को मैंने कई बार देखा है। हम लोग हर बृहस्पतिवार को यहाँ घर घर जाकर प्रभु का संदेश सुनाते हैं। मैं अभी कुछ समय से नहीं जा रहा स्वास्थ्य की परेशानी के कारण, लेकिन जब जाता था पूरे उत्साह के साथ जाता था और आठ आठ दस दस बारह बारह किलोमीटर एक दिन पैदल चलते थे, घरों में जाके शुभ संदेश देते थे। तब मैंने एक बात बार बार नोट की, जिन लोगों से ऑटो स्टैंड पर, फल की दुकान में, किराने की दुकान में, दवाई की दुकान में जिन लोगों से पाला पड़ता है, या घर के पास जो चाय की दुकान है, होटल है, वहाँ जिन लोगों से पाला पड़ता है, उन्हीं लोगों के घरों से होकर हम गुजरते हैं।
आज आज भी मुझे वो अनुभव याद है। मैं और मेरे साथी एक भाई, हम दो दो करके जाते हैं। यहीं पास में एक सड़क है, पाइपलाइन रोड, उस पर थोड़ा सा शहर से बाहर की तरफ जा रहे थे। अचानक एक आदमी खाकी ड्रेस में दौड़ता हुआ आया। बिल्कुल खाली सी अकेली सी सुनसान जगह जहाँ कई मकान बने थे लेकिन कोई सड़क पे नहीं था। दौड़ के आया, गले लग गया। अरे शास्त्री सर, आप यहाँ हमारे इलाके में आए हैं। कौन था? घर के पास में जो नुक्कड़ है वहां पे तीस चालीस ऑटो रिक्शा वाले खड़े होते हैं। जब भी मैं उसके पास में ही गाड़ी पार्क करने की सुविधा पार्क करके पैदल मेडिकल शॉप जाता हूँ, वहीं मेडिकल शॉप है, वहीं फल की दुकान है, वहीं पे बैंक है। पैदल जाता हूँ तो ये लोग मुझे देखते हैं। जब मैं वापस आता हूँ, सामान लेके जब आता हूँ, तब मेरा चलना फिरना वो लोग देखते हैं। और कई बार जब मेरी गाड़ी नहीं होती है तो उन्हीं में से किसी एक को बुलाकर मैं जाता हूँ। उसमें से एक आदमी, इब्राहिम नाम है, मुस्लिम है, जो दो चार बार मुझे अपनी गाड़ी में ले जा चुका है। उसने जब अपने घर के आसपास उस सुनसान इलाके में मुझे पीठ पर एक थैला और छा, छाती पर एक थैला लाद कर किताबें ले जाके घर घर ले जाकर देते देखा, तो उसने ये तक नहीं सोचा कि समाज में उसकी हैसियत क्या है, मेरी क्या हैसियत है। वो सारे भेदभाव मिट गए। उसके मन में सिर्फ एक भावना आई, स्नेह और आदर। दौड़ के आके गले लग गया, पूछा आप क्या बांट रहे हैं? मुस्लिम है, मैंने कहा ईसा मसीह की जीवनी वगैरह बांट रहे हैं। उसने तुरंत मेरे हाथ से लिया और अपने आसपास जितने थे, ज्यादा लोग नहीं थे, लेकिन सबसे कहा कि ले लो, इन भाई साहब को मैं जानता हूं। इस तरह की ऐसी कई घटनाएं जब हम घर हाउस टू हाउस जाने लगे तो इस तरह की ऐसी कई घटनाएं हुई। एक जगह ऑटो रिक्शा वाला मिल गया, एक जगह फल की दुकान वाला मिल गया, एक जगह दवाई की दुकान वाले के घर हम पहुंच गए। इनमें से कौन कहाँ रहता है ये मुझे नहीं मालूम था, लेकिन जब हम अपने इलाके के हर घर को कवर करने लगे तो समाज में प्रतिदिन जिन पचासों लोगों से पाला पड़ता है, उन सब के घरों में जाना पड़ा। तब हमेशा मुझे ये बात याद आई, फल वाला, कल इसने जो फल दिए थे वो फल खराब, उसमें कुछ फल खराब थे। किराने वाला, पिछले दिनों इसने जो दिया था उसमें कुछ खराब था। यदि मैंने उस व्यक्ति से दस या बीस रुपए के फल के लिए गाली गलौच किया होता तो आज मैं किस मुँह से उसको ले जाकर प्रभु यीशु की जीवनी देता। इसलिए प्रभु का वचन कहता है कि हम बिना विवाद के क्रोध न करें, विवाद न करें। फल वाले ने आपको गलत फल दिया है, उससे कही कि देखो ये फल जो है ये खराब है, इसको बदल के दो। वो दस बार बदल के देगा, वो ये नहीं कहेगा कि चाहिए तो ले जाइए, नहीं। तो प्रभु का वचन अपने बच्चों को, विशेषकर पुरुषों को याद दिलाता है, क्रोध और विवाद न करें, क्योंकि मध्य पूर्व और पूर्वी देशों में हमारा कल्चर हमको ये सिखाता है कि पुरुष हर बात में क्रोध करें, हर बात में विवाद करें। जब हमारा मन क्रोध और विवाद से मुक्त रहेगा, तब हम अपने हाथों को उठाकर प्रार्थना कर सकेंगे। हम में से बहुत कम हैं जो हाथ उठाकर प्रार्थना करते हैं। प्रभु का वचन एक से अधिक जगह पर याद दिलाता है कि प्रभु के बच्चे हाथ पुरुष हाथ उठाकर प्रार्थना करें। क्यों नहीं करते? उसके पीछे आ, बहुत सारे कारण हैं, जिसमें से एक कारण यह है कि हम में से कई पुरुषों का मन स्वस्थ नहीं है, मन निर्दोष नहीं है, निष्कलंक नहीं है। हम कहीं ना कहीं क्रोध, कहीं ना कहीं विवाद अपने दिलों में लिए फिर रहे हैं और इस कारण हमारे अंदर वो हिम्मत नहीं है कि हम विश्वासियों के सामने और परमेश्वर के सामने हाथों को उठाकर प्रार्थना करें।
और यहाँ पर यह साफ-साफ लिखा है पवित्र हाथों को। हमारे हाथ पवित्र हों, उसके लिए ये जरूरी है कि हमारे दिल के अंदर जो अनावश्यक क्रोध है और जो अनावश्यक विवाद है उसको हम हटा कर रखें और इस तरह से अपने मन को पवित्र करें। और उस पवित्र मन के साथ जब प्रभु की उपस्थिति में आते हैं तब हाथ उठाकर प्रार्थना करें। एक और कारण है, वो भी मैं साथ में बताया चलता हूं। ब्रदरन कम्युनिटी में आ, कुछ विशेष आदतें हैं लोगों की। उनमें से एक आदत यह है कि अन्य लोग हाथ उठा के प्रार्थना करते हैं, इसलिए हम लोग नहीं करेंगे। इस आदत का आरंभ केरल में हुआ, या इस आदत या केरल में इसका आरंभ है। और केरल से प्रचारक लोग जहां जहां गए वहां उन्होंने इसी कल्चर को जन्म दिया कि हम हाथ उठाकर पुरुष प्रार्थना नहीं करेंगे। एक बार तो जब हम इस विषय पे चर्चा कर रहे थे तब एक भाई ने मुझसे तुरंत कहा, केरल के थे, ब्रदर आत्मिक हाथों को उठाने के लिए कहा गया है यहां पर। मुझे लगा कि प्रभु के वचन में जो साफ-साफ कहा गया है उसको विकृत करने के लिए हम कितने कितने तकनीकों का प्रयोग करते हैं। तो मैंने कहा कि एक काम कीजिए ब्रदर, आप जरा अपने आत्मिक हाथ उठा के मुझे दिखा दीजिए। तो वो बड़े शर्मिंदा हो गए। मैंने कहा कि प्रभु के वचन को खोलकर कहीं भी दिखा दीजिए कि हाथ, पुरुषों के हाथ जो हैं, आत्मिक हाथ अलग होते हैं और ये शारीरिक या भौतिक हाथ अलग होते हैं। तो एक कारण ये है कि केरल के जो प्रचारक हैं उनका असर उत्तर भारतीय ब्रदरन कम्युनिटी पे जो हुआ है उसके कारण पुरुष कई बार हाथ नहीं उठाते, लेकिन ये गलत है। प्रभु का वचन स्पष्टतया बोलता है कि पुरुष जब प्रार्थना करते हैं तब हाथों को उठाकर प्रार्थना करें, वो भी पवित्र हाथों को, और अपने हाथों को पवित्र करने के लिए प्रभु का वचन जो दो कंडीशन यहाँ बताता है, कंडीशंस और भी हैं, लेकिन यहाँ पर प्रभु के वचन में जो दो कंडीशन या जो दो शर्तें रखी गई हैं वो यह है कि अनावश्यक क्रोध न करें, अनावश्यक विवाद न करें। अनावश्यक शब्द वहां हम नहीं देखते, लेकिन प्रभु का वचन क्रोध के बारे में जो कुछ बोलता है उसके आधार पर हम ये समझते हैं कि कुछ आवश्यक क्रोध है, काफी कुछ अनावश्यक क्रोध है, कुछ आवश्यक वाद है, विवाद है, काफी कुछ अनावश्यक विवाद है। और उस आधार पर मैं आपके समक्ष ये बात रख रहा हूं कि अनावश्यक क्रोध और अनावश्यक विवादों को हटाकर रखकर अपने आप को पवित्र करके प्रभु के सामने पुरुष पवित्र हाथों को उठाकर प्रार्थना करें। पारिवारिक जीवन पर इसका क्या असर होता है, अब जरा देखें। इस तरह के बहुत सारे भाई लोग हैं जो अपने बच्चों से इतना कड़वा बोलते हैं, अपनी बीबी से इतना कड़वा बोलते हैं कि उसके बाद वे प्रभु के सामने पवित्र तो है ही नहीं, हाथों को उठा, हाथों को उठाकर प्रार्थना करना उनके वश की बात नहीं है। हम भारतीय लोग, खासकर पुरुष, इतने करप्ट हो गए हैं, इतने अधिक करप्ट हो गए हैं, भ्रष्ट हो गए हैं कि आज से कुछ समय पहले मैंने एक गवाही सुनी थी जो इस बात को स्पष्टतया बताता है कि पुरुष, विश्वासी पुरुषों के जीवन में कितनी भ्रष्टता आ गई है। एक भाई गवाही दे रहे थे, उन्होंने कहा मेरे लिए प्रार्थना कीजिए, मैं जीवन में कई प्रकार के अनुभवों से होकर गुजर रहा हूं। प्रार्थना ना करने का अनुभव, प्रभु के वचन को ना पढ़ने का अनुभव। देखिए, झूठ बोल रहा है वो, साफ-साफ आपके सामने झूठ बोल रहा है। उसको कहना चाहिए कि इन दिनों मैं प्रार्थना नहीं करता, इन दिनों मैं प्रभु के वचन के पढ़ने में लापरवाही कर रहा हूं। ऐसा बोलेंगे तो गलती उसकी है, ये स्पष्ट हो जाएगी। लेकिन यदि मैं ये बोल दूं कि प्रार्थना ना करने के अनुभव से होकर गुजर रहा हूं, प्रभु के वचन को ना पढ़ने के अनुभव से होकर गुजर रहा हूं, कल मैं सरदर्द के अनुभव से होकर गुजरा, परसों मैं बाजार गया, फिसल कर गिरने के अनुभव से होकर गुजरा, तो इन सब में आप दोषी नहीं हैं। तो हम गलत कर रहे हैं और उसके बाद उस गलती को जायज या सही ठहराने के लिए कितना नाटक या मोना एक्टिंग करते हैं। अभी खत्म नहीं हुआ, मैं उस भाई की गवाही सुन रहा था, बोलते बोलते वो बोले, अपनी पत्नी को मारने पीटने के अनुभव से भी होकर गुजरता हूं। सीधे सीधे बोले तो कहना पड़ेगा कि मैं अपनी पत्नी को मारता पीटता हूं, और ऐसा बोल देगा तो उसका मतलब है कि तुम अपराधी हो। उसके बदले अनुभव से होकर गुजरता हूं, तो अनुभव से यदि कोई गुजरता है तो गुजरने वाला कर नहीं रहा है, वो अनुभव कर रहा है।
हम लोग कितने नालायक, नीच नीच और निकम्मे हैं कि जो कुकर्म कर रहे हैं, उसको भाषा की मदद से छुपाने की कोशिश कर रहे हैं। ये सब किस बात का परिणाम है? अनावश्यक क्रोध, अनावश्यक विवाद। मैं कई हफ्तों से याद दिला के कह रहा था कि आपके बच्चों के साथ आपका संबंध इतना अंतरंग होना चाहिए और उनके और आपके बीच में कम्युनिकेशन, वार्तालाप इतने खुले तरीके से होना चाहिए कि उनके जीवन में कोई भी बात होती है, छोटी से छोटी से लेकर बड़ी से बड़ी बात आकर आपको बताएँ। ये हो सकता है कि बिल्कुल हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है। मैं कोई संत नहीं हूँ, लेकिन कम से कम मेरे दोनों बच्चों के साथ इस तरह का खुला संबंध था कि वो आकर सब कुछ बता देते थे, सब कुछ। इसलिए नहीं कि मैं कोई संत हूँ, लेकिन इसलिए कि मैंने इस बात को बचपन में महसूस कर लिया था कि जब माँ बाप आपके साथ वार्ता विनिमय नहीं करते, कम्युनिकेट नहीं करते, तब बच्चे किस तरह से घुट घुट कर उस घर में जीते हैं। और इसलिए मैंने तो तय कर लिया था कि बच्चों से हर चीज खुल के बोलूँगा, और बच्चे तब भी हर चीज खुल के बोलते हैं। और आज मैंने पिछले हफ्ते आपको बताया था, बेटा चालीस का हो गया है, बिटिया अड़तीस की हो गई, आज भी हर चीज खुलकर मुझसे बोलते हैं, जो वे किसी और को नहीं बता सकते, मुझसे खुलकर बोलते हैं, खुलकर चर्चा करते हैं। लेकिन यदि पुरुष हर बात पर खामोखा क्रोध करे तो आपका बच्चा आपके साथ खुलकर नहीं बोलेगा। उसके जीवन में जो परेशानी है उसका हल निकालना आपकी जिम्मेदारी है, लेकिन आप हल निकालने के बदले अपना सारा क्रोध उस पर उंडेल देते हैं, इसलिए वो बच्चा या बच्चे आपके पास नहीं आते हैं। और वो बच्चा या बच्चे आपके पास नहीं आते हैं, उसका परिणाम क्या होता है कि इस दुनिया में जहाँ चारों ओर लोग उसके विरुद्ध जाल बिछाए बैठे हैं, उन जालों में वो फंस जाता है, तो भी मदद के लिए आपके पास नहीं आ पाता है। इसलिए कि वो बच्चा जानता है कि जाल जाल में तो मैं फंसी गया, अब पापा से जाके बोलूँगा तो वहाँ पर क्रोध, मारपीट, पता नहीं क्या क्या होगा।
आज जितने पुरुष जो पिता हो चुके हैं या होने वाले हैं, जो प्रभु का संदेश सुन रहे हैं, उनको मैं याद दिलाना चाहता हूँ, प्रिय भाई, संपुष्ट परिवार के लिए बहुत सारे जो जरूरी घटक हैं, उनमें से एक घटक ये है कि आपके जीवन में यदि अनावश्यक क्रोध करने की आदत है, अपने बच्चों से, अपनी पत्नी से, अन्य विश्वासियों के साथ, या आप घर के बाहर निकलते हैं तो ऑटो रिक्शा वाले से, दवाई की दुकान वाले से, किराने की दुकान वाले से, फल वाले से, या इवन अपने पड़ोसी से, तो इस बात को याद रखें, आप प्रभु के वचन का लंघन कर रहे हैं और इस लंघन का सबसे अधिक नुकसान आपको होगा। फल वाले को कोई नुकसान नहीं होगा, उसको सुबह से शाम तक इस तरह से गालियाँ सुनने की आदत है और उस आदत के बावजूद जो है वो फल बेच रहा है, वो बेशरम हो चुका है। नुकसान आपको है, इसलिए कि जिस तरह से बोलना चाहिए उस तरह से ना बोलने और हर चीज में क्रोध करने के कारण आपका बच्चा या आपकी बच्ची जिसको आपकी मदद चाहिए, जिसको आपकी ओर से तसल्ली चाहिए, जिसको आपकी ओर से सुरक्षा चाहिए, वो आपसे नहीं बोलता है, बोलने में हिचकिचाता है। परिणाम क्या होता है? परमेश्वर ने आपको जिस बच्चे का संरक्षक बनाया है, रक्षक बनाया है, आप रक्षक के बदले उस बच्चे का भक्षक बन जाते हैं। मेरी माँ की एक आदत थी। आप कहेंगे कि आप माँ बाप की बुराई कर रहे हैं क्या? नहीं, मैं अपने स्वयं के जीवन से उदाहरण इसलिए दे रहा हूँ कि आपके जीवन से दूँगा तो आपको बुरा लगेगा और इसलिए अपने जीवन से दे रहा हूँ। मेरी माँ की आदत थी कि मान लीजिए हम फिसल कर गिर गए, माँ को बताया तो माँ दो झापड़ और दे देती थी, काय को फिसला। और इसलिए यदि हम फिसल कर गिर जाते थे तो मम्मी को नहीं बताते थे। ये मेरे अपने जीवन की आदत है, अनुभव है।
जरा अपने आप को जाँच कर देखें, खासकर पुरुष। आपका बच्चा मान के चलिए कि जाने अनजाने में कोई गलती करता है, उस बच्चे के मन में इतनी हिम्मत होगी कि होगी क्या कि आपको आकर बताए कि पापा, डैडी, पिताजी, आपका वो जो महँगा पेन वहाँ रखा हुआ था, मैं उसको उठाकर जिज्ञासा के साथ देख रहा था, मेरे हाथ से गिर पड़ा, उसकी निब टूट गई है। आपका बच्चा बोल सकता है क्या? कितने ही परिवारों में यदि बच्चा इस तरह से बोलता है, बस सात पीढ़ियों का इतिहास चालू हो जाएगा। एक बात बताइए, मैं और आप जिन पेनों का उपयोग करते हैं उनकी कीमत क्या है? पाँच रुपए से बॉल पेन आने लगते हैं, पच्चीस रुपए से स्याही के पेन आने लगे हैं। सामान्यतः उनका उपयोग बहुत कम हो गया है। यदि आप पार्कर का बॉल पेन वगैरह खरीदते हैं या स्याही का पेन खरीदते हैं तो वो साढ़े चार सौ रुपये से लेकर बारह सौ रुपये का आता है। हम में से अधिकतर लोग बस इन्हीं का प्रयोग करते हैं और ये चार सौ से बारह सौ का जो पार्कर का पेन है उसका प्रयोग तो हजारों में से एक व्यक्ति करता है। लेकिन मैंने ये हिसाब इसलिए बताया कि ज्यादा से ज्यादा महँगे से महँगा हम जो खरीदते हैं बारह सौ का पेन है। सामान्य व्यक्ति तो दस बीस से अधिक का नहीं खरीदता है। एक बात बताइए, पच्चीस रुपए, सौ रुपए, चार सौ रुपए या बारह सौ रुपए की कीमत अधिक है या आपके बेटे या बेटी के प्राण की कीमत अधिक है? उस बेटे या बेटी के मन की कीमत अधिक है या ये बारह सौ अधिक है? किस चीज की कीमत अधिक है? ये मेरे चर्च के एक एल्डर ने एक बार मुझे सोचने को मजबूर कर दिया और तब से हर चीज मैं मूल्यांकन करके देखता हूँ। उन्नीस सौ बयासी में मेरी शादी हुई। शादी हुई दिल्ली में। दिल्ली से उसी रात हम सब लोग वापस चले आए।
रात को मेरे सब उस कूपे में सब जगह मेरे चर्च के लोग थे। मेरे हाथ में एक बेशकीमती कंबल था। ये आज से इकतालीस साल पहले की बात बता रहा हूँ, जब इस तरह की चीजें कॉमन नहीं थी। ये किसी ने विदेश से लाकर मेरे दादा को दिया था, दादाजी ने मुझे दिया था और उसको मैं इतना संभाल के रखता था, इतना संभाल के रखता था जैसे सोने की बनी हो। जनवरी की ठंड, दिल्ली से ग्वालियर की यात्रा, मेरे हाथ में कंबल पकड़ के मैं बैठा था, तो चर्च के एल्डर ने मुझसे कहा कि उसको बिछा दो बेटा और उसके बाद तुम और वाइफ दोनों उस पर लेट लो। मैंने कहा कि अंकल ये बहुत महँगा कंबल है, मैं इसको बिछा नहीं सकता। उन्होंने मुझसे एक बहुत अच्छा प्रश्न पूछा, सच है बेटा कि ये कंबल बहुत महँगा है, लेकिन इस सात घंटे की यात्रा में तुम दोनों ठिठुर कर अकड़ जाओगे। तुम शादी करके एक नई नवेली पत्नी को घर ला रहे हो, किसकी कीमत ज्यादा है, उसकी कीमत ज्यादा है या कंबल की कीमत ज्यादा है? स्ट्रेट एल्डर अंकल ने मुझसे पूछा। बाप रे, मेरे ज्ञान चक्षु खुल गए। तुरंत मैंने वो कंबल बिछाया, वाइफ को उस पर लेटने को बोला। मैंने फिर मुड़ के नहीं देखा कि कंबल महँगा है या नहीं है। उस अंकल का एक प्रश्न, कंबल की कीमत ज्यादा है या तुम्हारे पत्नी की कीमत ज्यादा है? ये एक बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न था। तो मैं ये प्रश्न क्यों आपको बताया मैंने? क्योंकि यही प्रश्न मैं आपसे पूछना चाहता हूँ। उन्होंने मुझसे पूछा, जीवन भर के लिए हर विषय के बारे में मेरी सोच स्पष्ट हो गई, इसकी कीमत ज्यादा है या उसकी कीमत ज्यादा है, सोच लो, सोच समझ के ही व्यवहार करना। तो आज मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, आपका बच्चा कोई चीज तोड़ देता है, उसके हाथ से टूट फूट हो जाती है, वो आपके पास आ सकता है क्या? एक पचास रुपए की चीज उससे टूट जाती है, उस पचास रुपए की कीमत ज्यादा है, आपके बच्चे की आत्मा की कीमत ज्यादा है, उसके मन की कीमत ज्यादा है? इस बात को समझना जरूरी है। तो जब प्रभु का वचन कहता है कि हर जगह पुरुष बिना क्रोध और विवाद के पवित्र हाथों को उठाकर प्रार्थना किया करें, तो पुरुषों के जीवन को बर्बाद करने वाली दो बड़ी शक्तियाँ हैं, क्रोध और विवाद।
और जिसके जीवन में अनावश्यक क्रोध और विवाद है, ना तो उसके बच्चे कभी आकर अपने माँ बाप से किसी विषय पे चर्चा करेंगे, क्यों? कोई चर्चा की तो विवाद में बदल गया। ना ही उनकी पत्नी उनसे बात कर सकेंगी, क्यों? कोई भी चर्चा की वो विवाद में बदल गया। बिना क्रोध छोटी छोटी बात पे जो है अति भयानक क्रोध, आपका बच्चा खुल के आपसे नहीं बोलेगा, आपकी पत्नी खुलकर आपसे नहीं बोलेगी। और यदि आपका बच्चा और पत्नी हर चीज आपसे छुपा कर रखते हैं तो फिर कैसा पारिवारिक जीवन? और याद रखिए, यदि आप अपने बच्चों को इस तरह से पालते हैं, अति भयानक क्रोध और अनावश्यक वाद विवाद, तो आप निश्चित रूप से अपने बच्चे को बर्बाद कर देंगे। क्यों? इसलिए कि वो अपने जीवन में शंका समाधान, सुरक्षा किसी बात के लिए वो बच्चा या बच्चे आपके पास नहीं आएगी, बल्कि आपसे जो उसके मन में जो बलवे की भावना है उसके कारण वो गैर लोगों के चुंगल में फंस जाएगा। संपुष्ट परिवार यदि आप चाहते हैं तो आज जितने भाई लोग प्रभु का वचन सुन रहे हैं, यहाँ पर जितने पिता हैं और जो लोग पिता बनने जा रहे हैं, उन सबको मैं याद दिलाना चाहता हूं, अनावश्यक क्रोध, अनावश्यक विवाद को अपने से दूर रखें। यदि आप अपने आप को नियंत्रित नहीं कर पा रहे हैं तो प्रभु से मांगिए कि प्रभु आपकी मदद करें, प्रभु आपको एक नई सोच, एक नया आत्मनियंत्रण दें, जिसके कारण कि आप बिना क्रोध और बिना वाद विवाद के अपने पवित्र हाथों को उठाकर प्रार्थना किया करें। हम में से अधिकतर लोगों के हाथ पवित्र नहीं हैं, इसलिए उठाए नहीं जाते, लेकिन प्रभु का वचन साफ-साफ कहता है कि हर जगह, एक जगह नहीं हर जगह पुरुष बिना क्रोध और विवाद के पवित्र हाथों को उठाकर प्रार्थना किया किया करें। आपके मन में कॉन्फिडेंस होना चाहिए कि आपके हाथ पवित्र हैं और इसलिए उनको उठाकर प्रार्थना कर सकते हैं। लेकिन यहाँ विषय सिर्फ प्रार्थना का नहीं है, विषय इस बात का है कि अनावश्यक क्रोध और अनावश्यक विवाद आप अपने बच्चों को बर्बाद कर रहे हैं, आप अपनी पत्नी को बर्बाद कर रहे हैं, आप अपने परिवार को बर्बाद कर रहे हैं। ऐसा ना हो, बल्कि एक संपुष्ट पारिवारिक जीवन बिता सकें, इसके लिए प्रभु आपकी मदद करे।
प्रिय दोस्तों, मुझे पूरा यकीन है कि शास्त्री जॉनसन सी फिलिप के आज के इस बाइबल प्रवचन द्वारा आपको बहुत अधिक अनुग्रह मिला होगा। शास्त्री जी बाइबल के हर पहलू पर बहुत ही सरल एवं सहज भाषा में प्रवचन के लिए जगत प्रसिद्ध हैं। उनका कोई भी प्रवचन आपसे छूट न जाए, उसके लिए इस पाठ्यमाला को SCRIBE कर लें। SCRIBE करना बहुत ही आसान है। इस वीडियो के नीचे एक SCRIBE बटन दिखता है, पहले उसे क्लिक कर दें।
उसके बाद उसके पास जो घंटी का निशान दिखता है उसे क्लिक कर दें। बस हो गया काम। अब जैसे ही हम कोई नया वीडियो पोस्ट करेंगे तो आपको अपने आप सूचना मिल जाएगी। इतना ही नहीं, हर नया सब्सक्राइबर हमको बहुत अधिक प्रोत्साहन देता है। जय मसीह की।